दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि Paytm postpaid का जो लिमिट है उसको कैसे करके आप bank account के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा हमारे पास कमेंट आ रहा था कि सर Paytm postpaid का बैलेंस को कैसे करके ट्रांसफर कर सकते हैं। तो फाइनली आप लोगों के लिए एक नया ट्रिक्स लेकर मैं आ गया और इस ट्रिक की मदद से आपका जो भी लिमिट होगा, चाहे एक हज़ार हो, दो हज़ार हो, पाँच हज़ार हो, दस हज़ार हो, चाहे आपका एक लाख का भी लिमिट है, तो सीधे उस लिमिट को आप अपने bank account के अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले फ्रेंड, अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल वाला नोटिफिकेशन को भी अलाउ करना ना भूलें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आप लोगों को लिमिट एक बार दिखा देता हूँ, क्योंकि जो सारा प्रोसेस हम यहाँ पे करने वाले हैं वो लाइव करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले लिमिट दिखा देता हूँ। मुझे यहाँ पे ज़्यादा लिमिट नहीं मिला हुआ है, सिर्फ मुझे यहाँ पे पाँच सौ का लिमिट मिला हुआ है और इस लिमिट को मैं सीधे bank account के अंदर ट्रांसफर करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले क्या करना है, पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन करना है और जैसे ही आप यहाँ पे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे दो ऑप्शन आप लोगों के सामने आएगा। पहला तो यहाँ पर्सनल और दूसरा यहाँ पे सर्विस, दो ऑप्शन आप लोगों के सामने आता है। तो पर्सनल जो आपका पेटीएम है वो आपके सामने आ जाएगा और सर्विस में अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर आप merchant account नहीं बनाए हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना merchant account बनाना होगा और उसके बाद व्यू कोई क्यूआर कोड का जो ऑप्शन है सिंपल सा इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे जो आपका नाम लिखा हुआ है सिंपल सा इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे जो भी आपका डिटेल्स है उसको आप एक बार चेक कर लेना, आपका नाम, email ID, PAN card number, ये सभी डिटेल्स आपका सही है या नहीं है। और फिर से आपको यहाँ पे बैक आ जाना और बैक आने के बाद जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शन आप लोगों के सामने आएगा। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, व्यू क्यूआर, मर्चेंट सेटिंग और यहाँ पे पेमेंट लिंक। तो सिंपल से आपको पेमेंट लिंक के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप पेमेंट लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आपको वहाँ पे वो अमाउंट एंटर करना है जितना आप पेमेंट करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे पाँच सौ रुपया ट्रांसफर करना चाहता हूँ बैंक पे, तो मैंने यहाँ पे पाँच सौ रुपया एंटर कर देता हूँ। डिस्क्रिप्शन में कोई भी एक चीज मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कि रेंट। उसके बाद क्रिएट लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं। तो जैसे मैं क्रिएट लिंक के ऊपर क्लिक करता हूँ यहाँ पे देख सकते हो लिंक अभी कॉपी किया जा रहा है। सो फ्रेंड देख सकते हो कुछ इस तरह का लिंक जनरेट हो जाता है जो कि मैंने व्हाट्सएप पे जनरेट कर लिया है। सिंपल सा इस लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ आप लोगों के सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे 500 का पूरा पेमेंट नहीं करना चाहता, मैं आप लोगों को उदाहरण के लिए सिर्फ दस रुपया करके दिखाने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पे टेन रुपीज़ रहने देता हूँ और यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे ऑप्शन आप लोगों के सामने आ जाएगा। देख सकते हो Paytm postpaid. तो सिंपल सा Paytm postpaid के ऊपर आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप पे के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे जो सारा प्रोसेस है वो मैं लाइव करने वाला हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दस रुपया मेरे सीधे मेरे जो bank account है उसमें ट्रांसफर हो गया और ये जो पैसा है मेरा यहाँ पे सेटलमेंट हो जाएगा और मेरे bank account के अंदर जितना भी आप यहाँ पे ट्रांसफर करेंगे उतना पैसा आपके सीधे आपके bank account के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको पेमेंट सेटलमेंट के ऊपर मैं जाके यहाँ पे देख सकते हो कि ये दस रुपया जो है ये पेमेंट मेरा यहाँ पे आ गया है और ये जो मेरा bank account है इसमें ये बैलेंस क्रेडिट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना Paytm postpaid बैलेंस को bank account के अंदर इंस्टेंट ट्रांसफर कर सकते हैं। सो फ्रेंड, इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।